तो आप लोग networking devices वाले topic हम लोग देख रहे थे networking devices वाले topic में हम लोग ने दो-तीन device देखे दें मैं आपको दो मिनट में सबका brief बताता हूं फिर उसके आगे बढ़ते हैं हम लोग networking devices में जो इस्तमाल होता है मतलब एक network, computer network create करने के लिए हम लोग कौन से-कौन से devices का कस्तमाल करते हैं वो हम लोग इस पूरे portion में देख रहे हैं तो इसमें हम लोग star topology में अगर आपको ध्यान होगा तो हम लोग ने एक device कस्तमाल किया था जिससे सारे बाकी जो notes है वो connected थे और वो थे शायद hub या switch तो हम लोग ने हब देखा, हब एक बिल्कुल non intelligent device होता है जिसमें जितने भी devices connect रहते हैं अगर A को data D तक पहुचाना है मान दीजे तो वो A से लेगा और सब को बाट देगा तो इससे हमारा मुकसान हो रहा था क्योंकि privacy और security बिल्कुल भी नहीं हो पा रही थी लेकिन अच्छा बात यह था कि यह amplify तो करी देता था ठीक इसके बाद हम लोग दूसरा जो device देखे थे वो था switch switch एक भी multiport device था जैसा हमारा hub था लेकिन इसमें hardware के जो address को read करने की छमता होती थी मतलब कि जब incoming packet आता है तो incoming packet को किस destination तक पहुचाना है उसी particular destination तक यह पहुचाने का काम करता है ठीक है आपको याद होगा कि इसमें मैंने virtual circuit भी बताया था कि कैसे यह A मानलोग D तक पहुचाना है तो यह अपना एक virtual circuit बना देता है तो virtual circuit capability इसमें हुआ करती थी इसके बाद हम लोग अगर तीसरे portion पहा है थी तीसरा portion हम लोग ने router देखा था router कुछ भी नहीं था simple एक ऐसा device था जो packet को आगे जाने में मदद करता है उसको रास्ता दिखाता है राहगीर का काम यह करता है कभी एक network दूसरे network में जब packet भेजते हैं तो बीच में लेकिन कोई भी device ठीक है कोई भी device है वो device अपने network के साथ connected है और globally कहां पे है वो उसका IP address से पता चल जाता है तो कोई भी अगर device है वो अगर अपना IP address से भेज रहा है data तो वो router चेक करता है कि किस destination IP address तक जाना है और उस router क्या करेगा कि अपने आस पास वो खोजेगा कि मेरे आस पास और कौन से router है तो यह देखा इसके पास हो सकता है B router हो C router हो D router हो लेकिन देखा तक पहुचना था वो B पहुंचा सकता है तो वो packet को B router तक पहुचाता है फिर B router बहुत सारे router connected होगा वो अपने पास वाले के सांग पहुचाएगा और थीरे थीरे करते हुए आपको B तक आपको जहां पहुचाना है वहां तक आपका packet पहुच जाता है तो यह basically router का का काम ह हुआ करता था अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और हम लोग अपना नेटवर्किंग डिवाइस का एक और डिवाइस देखते हैं टोटल साथ प्रकार का डिवाइस में आपको पढ़ाऊंगा जिसमें यह अभी चौथा डिवाइस है यह जो डिवाइस है इसका नाम है ब्रिज ब्रिज बेसिकली अगर आप देखें तो यह कोई दूसरा बहुत important काम नहीं करता यह एक network को दूसरे network के साथ connect करने में मदद करता है नाम ही bridge है bridge आप समझते है ना जैसे एक land body है दूसरी एक land body है और बीच में अगर पानी है तो पानी और इसको इधर से connect कर रहा है तो क्य जैसा ही network में भी होता है जब कोई एक computer network है और बी एक दूसरा computer network है उसको अगर आपस में connect करना है और एक single network बनाना है तब अपन bridge करेंगे जैसे आपको यह सुनके बड़ा लग रहा होगा कि sir router की तो यही कर रहा था अगर आप router की देखेंगे तो यह वी एक computer network है और यह computer network है इन दोनों के बीच में एक यह device लगा हुआ है जो इन दोनों को आपस में connect कर रहा है तो router और फिर bridge में अंतर क्या है तो फिर मैं बोलूँगा कि bridge का काम यह है कि अगर यह एक network है और यह B network है B network A और B को आपस में जोड़ना और उसको एक entity बनाने का काम करता है इसके इसी बिलासपूर के campus में आएंगे तो आप देखेंगे जहां आपने admission दिया होगा वह अला जो building है उसको main building कहते है administrative building या main building कहते है और उसी के जस्ट बाजू में एक ठोग building और है जिसको IT building कहते हैं जिसमें computer science AT&T और IT branch बढ़ते हैं अब हो सकता है कि यह main network में अपना एक land के साथ connected होंगे अपना आपस में जब इन लोगों को आपस में बात करना था तो यह switch के through कर दे रहे थे लेकिन जब इसको कहीं और पहुचाना है तो इसको बीच में router करना पड़ते हैं वैसे ही same IT building में भी अपना एक network होगा और सब कुछ होंगे लेकिन ultimately यह है किसके under में य और यह ultimately एक GC का campus बनाएगा ऐसे बहुत सारे छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे मान दीजिए building होगा हर का अपना अपना network होगा हर की सिक्सानत अगर आपने एक bridge लगा दें तो सब के सब एक network में connected रहे जाएंगे तो इसको बोलते हैं एक network में बनाना और यह अगर में यहां पर अगर एक GGU का network है जो हमारे college के पीछे ही है अब आप क्या करेंगे देखें GGU अपना खुद का network है GC का अपना खुद का network है GC का एक आदमी एक mail भेजना चाहता है GGU में तो वो mail क्या किया पहले वो switch के पास गया switch देखा तो उसको router के पास भेज दिया router क क्या किया कि यह मेरा connected network में नहीं है लेकिन कहीं और का IP address है तो किसी और के पास भेज दिया दूसरे router के पास फिर तीसरे router के पास और धीरे-धीरे करके इस network के अंदर गुसा इस switch के अंदर गुसा और इस particular device तक पहुंच गया तो router क्या कर रहा है इस दो network को connect करने का तो काम क कर रहा है लेकिन इन दोनों को एक entity नहीं बना रहा है एक network में तब्दिल नहीं कर रहा है जबकि bridge का काम यह रहता है कि जब दो network है autonomous network है उनको connect करना उनको एक entity बनाना that is called bridge तो bridge का main काम यह है bridges are used to connect two or more hosts आप ध्यान दिजेगा bridge are used to connect two or more hosts host का मतलब आप समझ गया है यह कोई computer या node की बात कर रहा है दो या दो से अधिक host या दो या दो से अधिक network एक network है यह दो network है दो या दो से अधिक network को आपस में connect करना उसको बोलते हैं अपन bridge basic role bridge का काम इतना ही है कि यहां से जो data आएगा उसको store करेगा और forward करेगा store करेगा store करेगा forward करेगा इसका और कोई काम नहीं है bridge का क्योंकि ये दोनों network basically ये bridge का काम कर रहा है दोनों को beach में काम कर रहा है तो यहां से जो packet आ रहा है उसको बस store करेगा और आगे बढ़ाएगा और कुछ काम नहीं है इसका चीकर अब router से ये और इस पक्ष में भी है कि router जो address चेक करता है वो IP address चेक करता है मतलब अगर packet के में जो IP address लिखा रहता है उसमें ये समझ में आ जाता है कि globally अबन को कहां जाना है IP address basically जिससे आप एक इंसान है और आपका एक address है let suppose कि आप बिलासपूर में रहते हैं तो बिलासपूर लेकिन पता कैसे चलेगा मान दिए कोई अमेरिका में एक आदमी बैठा है उसको अगर आपको mail पहुंचाना है तो वो उसको बिलासपूर कैसे पता चलेगा उसको तो पहले ये पता होना चाहिए कि आप किस country में रहते हो तो आपका global level पे अगर आप देखेंगे तो global level पे country identify होती है country level पे आप जाएंगे तो आपको एक state फिर state के अंदर district district के अंदर आपको city identify होती है तो वही चीज़ना आपको बताना चाहा रहा हूं कि दो type का address आप लोगों को मैंने पहले भी बताया है एक है आपका IP address और एक है आपका Mac address तो Mac address होता है physical address जो आपके device का address होता है physical और IP address global address होता है logic address होता है जो आपको एक पूरे internet की दुनिया में आपको एक address provide करता है कि आपकी location कहां पर है तो कोई भी आपके IP address से पता कर सकता है कि आपकी location कहां पर है Mac address से यह पता नहीं हो पाता है लेकिन bridge क्या करता है यह IP address को read नहीं कर पाता है तभी वो guide कर पाता है कि किस जगह पे उसको जाना है तो आपका ये जो bridge bridge का काम है ये आप लोगों को थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा हुगा कि ये router सो कैसे अलग है इसमें देखे bridge आजकल market से out हो चुके है इसको आप लगों को इतना डरने की जरूरत है क्योंकि bridge आजकल अलग से नहीं आते है क्यों क्यों नहीं आते है क्योंकि देखे अगर मैं एक network के बीच में दूसरे network के बीच में अगर ये जो router है router में ही अगर में bridge डाल दिया या फिर अगर मैं switch है माली कि ये जो switch है अपने इस्तेमाल कर रहे है switch में ही अगर मैं bridge का काम कर डाल दिया bridge का जो function है वो इसमें डाल दिया तो में लग से device खरीदने की क्यों जरूरत पड़ेगी मैं एक switch लगा दू बीच में मतलब एक network है एक network के बीच में switch लगा दिया और दूसरे network के connect कर दिया तो हमारा काम आसान हो गया तो अलग से आजकल bridge market में नहीं चल रहा है out of favor हो चुका है और multiport bridge आ चुके है multiport मतलब एक ही bridge ने multiport bridge आ चुके है जिसको हम लोग आम भाशा में switch भी कहते है तो अगर आप switch कोई बोलता है आपको तो switch में आप ये function भी जोड सकते है कि ये एक bridge का काम भी करता है ठीक है अब हम लोग आगे का एक device देखते हैं जिसको बोलता है gateway gateway आप लोग बचपन में या कभी भी सुने होगे gateway to this, gateway to that मतलब एक ऐसा रस्ता जहां से आगे की मंजिल चालू होगी है उसको अपन gateway होते हैं आम भाशा में, हिंदी भाशा में आप ये ये देख लिए gate का way ठीक है जो हम लोग आगे का रास्ता दिखा सके gate में पहुँचने के बाद कोई भी द्वार में पहुँचने के बाद आगे का जो रास्ता वदा सके that is called gateway तो gateway अगर आप उसमें देखें तो देखिए आप यहां पर एक figure देख पा रहे होंगे यह एक ऐसा diagram है यह एक internet है मालीजे यह पूरा आपका internet का दुनिया है modern क्या होता है वो आभी आपको नेक्स्ट जो टॉपिक है उसमें modern बताने वाला हूँ लेकिन अभी आप यह समझेए कि यह एक network है internet की दुनिया यह worldwide web है जहाँ पर पूरा server सब store है सब कुछ है ठीक है यह आपकी दुनिया है जिसमें आप यहां पे अपना college के campus में आप यहां पे काम कर रहे हैं या अपना office का campus है वहां काम कर रहे हैं आप माल लेजिए आप A है B है C है D है चार व्यक्ती है चारों के पास अपना computer है आपको पता है कि कोई भी computer या कोई भी office के अंदर में या कहीं पे भी छोटे से network में उन लोग क्या होते हैं जब multiple devices connected रहते हैं तो उनके लिए हमको क्या लगाना पड़ता है switch तो यह switch आप लोग working तो आप समझ रहे होंगे अगर A को D तक data पहुचाना है तो switch क्या करेगा D तक उसको data पहुचा के देगा इतना आप लोगों को पता है अगर A को कोई printer से print निकालना है तो वो switch के थूँ printer से data निकालना प्रिंट करके ला सकता है यह आपस में खुश है मतलब यह जो परिवार है यह परिवार आपस में मस्त खुश है इन लोगों को जब भी आपस में बात करना था तब इन लोग आपस में बात करते थे लेकिन इनको कभी जरुवत पढ़ने लगी बाहरी दुनिया से मतलब इंटरनेट से जरुवत पढ़ने लगी तो इन लोग क्या किये इंटरनेट की दुनिया से connect करना शुरू किये तो यह एक network का आप मान के चलिये और यह अपना एक network है मान के चलिये इन दोनों का बात करने का तरीका अलग होगा obviously यहाँ पे दूसरे तरीके से बात किया जाएगा क्योंकि यह cloud है cloud में अपना एक तरीका होता है protocol होता है protocol मतलब set of rules होता है कि इस set of rules से इन लोग काम करते हैं आप इसको मान के चलिये कि यह चाइना है और यह इंडिया है मान लिए इंडिया वालों को कभी-कभी कुछ चीजों mobile phone की और कुछ-कुछ चीजों के लिए चाइना की जर्वत मान लोग पढ़ जाती है तो चाइना में अपना काम करने का तरीका अलग होता है protocol अलग होता है मतलब चाइना को चाइनीज को इंडिया से बात करने के लिए कोई converter से चाहिए तो यह जब एक network से दूसरे network को connect किया जाता है इस purpose से कि वो कोई जो device है वो उसको convert कर सके उसका protocol को या translate कर सके उस device को बोला जाता है gateway तो gateway कोई ऐसा specific device नहीं होता इस gateway उस हर device को बोला जाता है जो की convert करने में या translation करने में मदद करता है ठीक है जैसे की इसी लिए आप लोगों को ये कई बार exam में ना objective form में ये Indian engineering service से लेगे कितने exam में ये direct-direct question पुछा गया है कि which of the following device is called as protocol converter और आपके पास चार option रहेंगे switch रहेगा, hub रहेगा, router रहेगा और gateway रहेगा तो आपको याद रखना है कि switch, hub, router सब protocol converter नहीं होते हैं gateway अगर आपके option में हैं तो gateway is the protocol converter अब कई लोगों को दिमाग में फिर आता रहते हैं कि सब protocol क्या चीज़ है तो protocol एक set of rules होता है काम करने का जैसे मैं अभी आपको OSI model जब पढ़ाऊंगा तब आपको बताऊंगा कि कैसे ये किस protocol पे काम करता है अब लग इसका set of rules ऐसा है कि application layer कुछ और काम करेगा presentation layer कुछ और काम करेगा तो सब का अपना एक काम करने का तरीका होता है cloud पे अलग तरीके से काम किया जाता है इसको अगर आप मैं इंतम आम भाशा में बताऊं तो आपको let's suppose कि ये एक PDF file है और ये एक Excel file है ठीक है तो Excel file PDF से Excel में convert करना या Excel से PDF में convert करना देखो इसका बिलकुल काम करने का तरीका अलग होता है एक्सल में हम लोग क्या-क्या कर लेते हैं वो आप लोग lag में भी देखते हो और PDF सिर्फ read करने काम आता है लेकिन दोनों आपस में interchangeable हो सकते हैं Excel से PDF में भी convert किया जा सकता है PDF से Excel भी ये क्यों हो पा रहा है? बीच में अपने एक converter लगाते है convert करना पड़ता है तब ये हो पाता है तो कोई भी प्रकार का ऐसा ये तो मैं software की आपकी run कारी दिया लेकिन ऐसा कोई भी प्रकार का hardware जो protocol को convert करने में मदद करता है या translation करने में मदद करता है उसको हम लोग gateway कहते हैं जैसे एक आहाम भाशा में आपको मैं बताता हूँ आप कभी projector कभी देखे होगे आपकी school में अगर projector लगा होगा या फिर college आउगे तो आप देखना है अपने class में आपका बी section है आप लोग K2 में जाके बैठोगे K2 room number पे तो वहाँ पे आप देखिएगा कि वहाँ पे एक projector लगा हुआ है ठीक है उपर में projector से कुछ wires गई होगी यह wires क्या करती है कि यह जो projector का video signal होता है या पर आपने computer से projector में दिखाना चाहते हो तो यह wires के थूप connected रहता है अब computer का जो भी signal है वह यहाँ पे आना चाहिए तो इसमें दो प्रकार के wires होते है एक HDMI होता है और एक VGA केबल होता है मैं अभी आपको एक example की तौर पर बता रहा हूँ देखे क्या होता है कि यह जो दोनों केबल है यह video को transmit करने में मदद करती है इसले अपन यह लगाते है लेकिन पहले के जमाने में क्या होता था VGA केबल आया करती थी VGA केबल में उतना साफ नहीं दिखता जितना हम लोग high definition multimedia interface में आपन देख सकते है HDMI केबल में तो आज कल के laptop आप जितने भी खरीदेंगे उसमें आपको HDMI केबल का port दिखेगा VGA केबल का port नहीं दिखेगा अब क्या करें problem आ गई VGA अपना तरीके से काम करता है अपने protocol में और मेरे laptop में HDMI port है मतलब मेरे को HDMI की जरुवत पड़ी तो अब मैं क्या करूँ तो मैं एक device खरीदा वो device क्या करता है basically आपका VGA format को change करने के बाद वो कर देता है HDMI में और यहां से एक केबल निकलता है जो HDMI का direct आप computer में लगा सकते हो इसका मतलब यह है कि मैं VGA केबल को direct बस एक converter को लगा के यूज कर दिया आप आम भाशा में ऐसा भी इस्तमाल करते होगे आप mobile देखते होगे mobile phone में आजकल मान दीजिए type C आगया है type C और आपको pen drive insert करना है मान दीजिए ठीक है pen drive अब pen drive direct तो mobile में लगेगा नी क्योंकि इसमें USB port है तो USB port mobile में लगता नी तो आपको क्या करना पड़ेगा यह converter लगाना पड़ेगा converter आपका pen drive को convert करके जो pen drive का protocol अलग है काम करने का और आपका type C का अलग तो यह type C में convert कर देगा तो यह सब बताने के पीछे मेरा यह logic है कि कोई भी ऐसा hardware device जो protocol को या फिर उसको convert कर रहा है translation करने में मदद कर रहा है that is called gateway server तो अगर जैसे मैं आपको बाकी सारे devices के बारे में बताया कि यह OSI layer में का OSI में साथ layer होते हैं साथो layer में कुछ न कुछ layer पे काम करता है तो आपका यह जो जैसे bridge को शायद में नहीं बता पाया था bridge data link layer पे काम करता है यह क्या है यह सब मैं आपको OSI में बता हूँ लेकिन अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि जैसे OSI में साथ layer है जैसे application है presentation है session है आपका network layer है data link layer है physical layer आपका module है यह सब layer है हर layer का अपना काम करने का तरीका अलग होता है अभी सिर्फ आप इतना समझी है तो जब कभी भी इस layer को इस layer से बात करना होगा तो क्या करना पड़ेगा इस layer को इस layer से gateway तो gateway को अगर आप पूछा जाए कि यह कौन से layer पे काम करता है OSI model के तो आप बोलेंगे कि यह हर layer में काम करता है साथो layer में क्योंकि हर layer को दूसरी layer से बात करने के लिए एक gateway की जरुवत पड़ेगी तो मैं यह क्यों बता रहा है क्योंकि जब आप answer लिखेंगे तो यह line तो हर networking device में mention करिएगा कि यह कौन से OSI layer में आता है ठीक है OSI क्या होता है वो पूरा अलग topic है आपको बताऊंगा बट अभी के लिए आप मानके चलिए कि कहां पर यूज होता है तो आपका यह gateway सातों के सातों layer पर इस्तमाल होता है तो आगे हम लोग device देखते हैं that is called modem यह छटवा device है और काफी important device है modem क्यों क्योंकि modem basically आप लोग बचपन में सुने होगे modem करके modem का full form होता है modulation plus demodulation अब मैं आपको इसको एक example के form में समझाओंगा तो आपको अच्छे से समझना आजएगा कि क्या होता है modulation क्या होता है demodulation तो चलिए हम लोग अपने दुनिया में चलते हैं जहां पे आपको मैं एक इनसान हूँ let's suppose यहां पे मैं इनसान हूँ और यह इनसान क्या कर रहा है मैं आपको हर बार एक example लेता हूं mike का क्योंकि एक एक इत्म आम भाशा है यह एक आम है या फिर मैं आपको कुछ और example क्या लोग चलिए आज मैं आपको एक दूसरा example लेता हूं और मैं आपको लेता हूं कि चलिए आप mechanical mining वाले हो तो आपको मैं एक blast furnace में ले जाता हूं ठीक है यह blast furnace है अच्छा नहीं बना होगा लेकिन ठीक है कोई बात नहीं अब यह blast furnace या boiling कुछ भी होगा इसमें आप जानते हैं कि इसमें temperature तो बहुत ज़्यादा होगा temperature ज़्यादा होने के वज़े से अब यहां कितना temperature इसको नापने के लिए क्या करना पड़ेगा मेरेको यहां पे एक thermometer लगाना पड़ेगा ऐसा thermometer, bi-metallic thermometer जो industry में use होता है जो इतनी temperature को सह जाता है और temperature बता देता है अब यह temperature बताया तो मैँ temperature को मान दीजिए plot करने की कोशिश कर रहा हूं तो हर बार time के respect में temperature को देख़ऊ time है यह मेरे temperature है तो temperature को अगर मैं देखउ तो देख़े हो सकता है यहां पे particular इस time पे यह आपका 27 डिगरी होगा फिर थोड़ा टाइम बढ़ा तो ज्यादा डिगरी फिर थोड़ा ज्यादा डिगरी फिर हो सकता है कि आपने बंद कर दें तो कम डिगरी फिर ज्यादा फिर ऐसे करके फिर ऐसे हो जाएगा फिर कुछ भी ऐसा हो सकता है यह एक अनलोग और डिजिटल में क्या अंतर होता है कि analog time के respect में हर point में vary करता रहता है उसका amplitude और digital signal क्या होता है कि आपका ऐसा form पर होता है मतलब अगर आप time के respect में देखें तो इसका जो amplitude है वो vary नहीं करता है फिर एक आएक vary करेगा फिर बहुत time तरह constant रहेगा मतलब ज्यादा time तरह constant रहता है लेकिन analog signal में हर time पे जो amplitude vary करे तो आप यह signal देख पा रहे हैं कि analog signal है अब इसको मैं computer में कैसे भीजू तो यहां पर मैं एक device लगा देता हूं जिसको बोलते हैं A2D ADC जिसको बोलते हैं analog to digital converter यह क्या-क्या device होते हैं यह आप लोगों के अभी इस लेवस में नहीं है electronics वाले आगे पढ़ते हैं इसको कैसे design करना है कैसे क्या काम करता है लेकिन अभी आप इस डब्बे को समझिए कि एक डब्बा ऐसा है जो analog data को digital में convert कर देता है तो चलिए इसको मैं convert करके देखते है यहाँ पर इसको मैं threshold मान लिया 2.5 volt let's suppose 2.5 volt के उपर में जब कभी भी रहेगा signal तब आपका 1 रहेगा नहीं तो 0 रहेगा तो आप यह मान के जलिए यह जो इस point पर अगर आप देखें हैं तो यहाँ पर देखें कि यह 2.5 volt से कम है तो इसको आपन 0 मान के चलते हैं और यहा पर फिर हम लोग 0 ले लेते हैं और 0 कब तक लेना होगा आपका शिट यह गायब हो गया है चलिए इसको हम लोग फिर से एक बार आकर बड़ते हैं तो मैं आपको यह बता रहा था कि चलिए वहां से आपन स्टार्ट करते हैं कि let's suppose आपका जो analog data है वो digital में करवाट हो गया इतना आप लोग वोगो शायद अभी तक समझ में आया होगा अब यह वन और 0 के फॉर्म पर आ चुका है यह वन और 0 के फॉर्म पर जो data आया है इसको आप processing कर सकते हो मतलब इसको आप computer में भेज सकते हो data को अच्छी बात है computer में भेज दिये data को आपका जो natural phenomena था वो natural phenomena analog से Digital में convert होके आपके computer पहुँच गया लेकिन आपका यह computer मान लीजिए जमशेदपूर में है ठीशाब़ है यह आपका computer है और आपको यह data को कहां भेजना है भिलाई Steel प्लांट में भेजना है ठीश? जमशेदपूर का data भिलाई Steel प्लांट में जाएगा कैसे जाएगा आपका computer है computer में आमने process कर लिए data को अब आप भीजना चाहते हो अब यह गया है यह digital form पे data है क्योंकि computer तो digital में बात करता है यह digital form में data है यह data अब क्या करेगा इसको हम लोगों को यहां ते पहुचाना है तो obviously आपको antenna की जरुद पढ़ेगी क्योंकि आप जमशेदपूर से भिलाई wire तो connection आपके पास नहीं होगा तो आप हवे में बात करोगे उसमें तो आप क्या करोगे digital जो data है उसको आप यहां से antenna से भीजना चाहोगे तो यह जब जब भी मान लिजे one signal जाएगा तो यह data signal send हो गया मान लिजे waves के form पे हुआ जैसे ही इसमें 0 आया तो data send नहीं हुआ फि जैसे ही यहां पर एक receiver होगा receiver क्या किया यह signal को receive किया जब receive होता है तो वो मानता है कि one receive हुआ जब receive नहीं होता तो वो मानता है zero हुआ तो ऐसे करके जब यह data B तक पहुँच गया अच्छी बात है आपका जो आपका temperature का वो था वो आपने जमशेदपूर office से भिलाई steel plant के office इस तक भी आपने सब कुछ पहुचा दिया अच्छी बात है यह पूरा process होने के दौरान आपको मैं यह एक चीज बताना चाहूंगा कि यह जो बीच में antenna लग रहा था यह antenna कितने height का होना चाहिए तो scientifically यह proof है कि कोई भी दुनिया में antenna हो उसका एक minimum height होता है उससे नीचे कोई भी antenna design नहीं हो सकता वो antenna का height क्या होगा lambda by 4 मतलब कोई भी antenna का height होता है minimum height वो lambda by 4 से कभी भी छोड़ा नहीं हो सकता तो और lambda क्या है lambda तो आपको पता है कि lambda is going to c by f होता है और c क्या होता है 3 to 10 to the power 8 मतलब अगर कोई भी antenna का अगर आप height देखेंगे तो c by 4f आपको दिखेगा मतलब इतना height से नीचे कोई भी antenna का height नहीं हो सकता आप अगर देख पाएंगे तो c तो एक constant term है 4 भी एक constant term है मतलब जो antenna का height है वो क देशते जाते हैं तो आपको बहुत छोटा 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 antenna लगेगा है ना मतलब अगर इसलिए आप देख पा रहे हैं कि आजकल mobile phone पे antenna का size कितना छोटा हो गया है उसको बोलते है कि हम लोग जो voice signal होता है जो हम लोग बोल रहे हैं उसकी frequency कितनी होती है उसकी frequency maximum से maximum 3.5 kilohertz होती है यह एक maximum frequency range है voice signal का अगर आप audio signal की बात करेंगे तो audio की signal की होती है 20 hertz से 20 kilohertz मतलब अगर आप देखें तो audio signal मतलब यह जो mobile phone पे या कहीं पे भी काना होना बसता है यह audio signal है तो audio signal की सबसे highest range कितनी है 20 kilohertz और voice signal की 3.5 kilohertz अब मैं voice signal को transmit करना चाहता हूं let's suppose कि मैं जो बोल रहा हूं उसको मैं transmit करना चाहता हूं तो उसके लिए antenna का height कितना होना चाहिए इसको मैं measure करने के लिए इस formula पे इस फॉर्मूला करता हूं c मतलब 3 x 10 to the power 8 और 4 x f frequency चलिए मैं highest frequency नही किता हूं मैं 3 kilohertz लेता हूं एक 3 kilohertz क्योंकि हमारा calculation आसाम हो जाएगा तो 3 kilohertz ले लिया मतलब बहुत high frequency voice signal के टांसे में मैं देखता हूं 3 3 काटूंगा यह अच्छा 3 into kilohertz है ना तो 3 into 10 वह 3 यह 3 काटा तो यह बचा 5 मतलब 10 to the power 5 by अगर मैं 4 करूं तो यह होता है 25,000 25,000 आप समझ पा रहे हैं 25,000 मतलब 25 km आप कोई भी antenna का height अगर आपको voice signal transmit कर रहा है वो भी सबसे high frequency में बात करूं तो भी आपको 25 km की height आपको लगेगी क्या आप imagine कर पा रहे हैं इस चीच को तो हम लोग क्या करते हैं अब हम लोगों को यह दिमाग में आया है कि अगर हम लोगों को voice signal को directly भेजना है तो हम 25 km की height का antenna चाहिए जो practically possible नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं हम low frequency signal को हम लोग एक काम करते हैं high frequency signal के साब merge करके भेजते हैं य high frequency signal को हम लोग carrier signal कहते हैं जर्ली तो यह signal क्या करते हैं यह megahertz में होती है और यह megahertz वाली signal को carry करके लेगे चलती है और तब आप megahertz वाली signal को c by 4f करोगे और यहां पर 10 to the power 6 रहेगा तो obviously इस पर जो height है वो कम हो जाएगा तो आप कभी radio मेर्ची सुने होगे कभी आप लोग 94 4.3 my fm सुने हो गये आप यह तो जानते हैं कि एक चैनल का नंबर होता है लेकिन इसके आगे कौन से में यह होता है हर्ट्स होता है किलो हर्ट्स होता है या megahertz होता है कोई बता पाएगा कि तो 94.3 megahertz मतलब यहाँ पर ऐसा signal megahertz वाला carrier signal था 94.3 और उसमें आपकी जो voice signal है वो carry होके जा रही है इस पूरे प्रक्रिया को मैं क्यों समझा रहा था क्योंकि यह जो signal low frequency signal को high frequency signal में convert करते हैं इस प्रक्रिया को बोलते हैं modulation modulation तो अब आपके दिमाग में यह बैठना चाहिए modulation के दो अर्थ होते हैं उसका एक अर्थ मैं आपको बता दिया कि low frequency signal को हम लोग नहीं भेज सकते क्यों नहीं भेज सकते क्योंकि antenna हम डिजाइन नहीं कर सकते इतना लंबा चौड़ा तो इसको हम लोगों को high frequency signal के सांद मर्ज करके केरियर के फॉर्म पर भेजना पड़ता है केरियर समझते हैं साइकल का केरियर एक केरियर रहता है उसमें किसी को भी बठा के अपन ले चले वैसे ही high frequency signal को बठा के अपन ले चलते हैं इस प्रोसेस को modulation कहते हैं अब अगर यह signal जब transmit हो गया तो यहां receiver में जब receive होगा तो व अब मान लो इस वाले को भेजना है तो यह modulate किया और यह demodulate किया तो basically कहीं पर भी आप किसी भी antenna की अगर आप बात करिये यहां पर modulation भी होता है और demodulation भी होता है इसलिए इसका combination को हम लोग बोलते हैं modem तो modem हर जगा इस्तमाल होता है दूसरी बात modulation का एक purpose मतलब यह भी होता है कि analog को digital में convert करने का process को भी modulation कहते हैं तो आपको मैंने जैसे अभी पहला example दिया था वो फिलाई स्क्रांट जमशेदपूर का वो analog का data को क्या कर रहा था digital में convert कर दे रहा था वहां पे भी modulation हो रहा तो देखिए अब मैं आपको पूरा clear cut आपको जानपाली देता हूं कि देखिए यह आपका computer है computer को कभी भी signal को दूसरे computer तक पहुंचाना है तो उसको modern का इस्तमाल करना पड़ेगा चाहे analog को digital convert करने के लिए हो सही या फिर low frequency को high frequency में convert करने के लिए तो जो low frequency high frequency में convert करना रहता है वह आपका modulation demodulation technique जो है आपका से हो जाता है और analog से digital converter के लिए एक अलग device आता है जिसको ADC कहते हैं और digital से analog converter के लिए DAC कहते हैं तो यह अलग अलग device होता है लेकिन आजकल इसको भी modern कहा जाता है तो modern का शाबदी कर्थ और इसका function शायर आप लोगों को समझ में आय repeater वैसे repeater एक line का है ज्यादो कुछ नमझाने रायक नहीं है देखो repeater क्या होता है basically अगर आप आम भाशा में बोले तो यह amplifier का काम करता है मतलब आप amplifier कहीं लगा हुआ है तो उसको भी repeater कह सकते हैं देखो repeater generally अपन amplifier को कहते हैं amplifier का मतलब आप समझते हैं जो signal को boost करे वो amplifier ह मतलब अगर आप छोटा एक signal ले रहे हैं माल लिए यह 2.5V का maximum amplitude था अब इसको आपको boost करना है तो आप यह boost कर सकते हैं यह आपका 10V हो गया तो कभी भी कोई चीज को boost किया जाता है उसको amplifier बोलते हैं अपन माइक में भी यह करते हैं अपन धीरे बोलते हैं और वह amplifier जोर से करता है री जनरेट करने का मतलब यह होता है कि पुनर जीवन देना अब पुनर जीवन क्या होते देखिए यह एक आपने मान दीजिए आपने कुछ बोला वह बोला तो उसका एक analog signal का अपन waveform बनाते हैं तो कुछ ऐसा बना अब हो सकता है बोलने के बाद जब आप इसको अम हो सकता है ऐसा बेकार हो गया होगा कि आपको सिगनल कुछ ऐसा हो गया होगा कुछ भी चेंज हो गया होगा मतलब आपका अच्छा का सिगनल डिटरियोरेट हो गया अब बेसिकली इसको आप इधर देख पाएंगे तो यह है आपका weak inbound digital signal या फिर आप इसको digital form पे भी अग generate करना होगा तो अपन repeater इस्तमाल करेंगे repeater क्या करेगा इसको fresh signal में convert कर देगा मतलब अगर कोई signal deteriorate हो चुका है खराब हो चुका है उसको fresh generate करने के लिए repeater का इस्तमाल होता है अब यह करता कैसा है यह basically इसका block diagram अगर आप देखेंगे तो block diagram में आप थोड़ा अंदर जाजू में एक decision making box होता है और यहां पर एक timing box होता है जिसका connection ऐसे दिया जाता है और यहां से output लिया जाता है यह एक जो यह डबबा है ना repeater का इस डबबे के अंदर का में block diagram आपको बता रहा हूँ जैसे ही यहां पर एक signal आता है थोड़ा सा खराब signal आ गया मानलो equalizer क्या किया उसको equalize करने की कोशिश करा उसको मतलब अगर कोई signal ऐसे खराब form पे आ रहे है उसको थोड़ा सा सही करने की कोशिश करता है मतलब उसको smooth करने की कोशिश करता है that is called equalizer equalizer जैसे ही smooth किया इसको यहां पर भेज दिया और वही signal को यहां पर भी भेज दिया यहां पर जैस जैसे ही उसको pulse generate करने के लिए यहां पर उसको input की जरूर पड़ती है तो input let suppose यहां पर ऐसा आ रहा है equalize signal होने के पार थोड़ा सा आ रहा है यहां पर तो जैसे ही उसको input मिला वो एक pulse generate किया फिर pulse generate किया ऐसे train of pulse generate करता गया अब यहां पर जो decision making box है यह check करता है कि यह जो आपका signal आया है इसका एक threshold decide हुआ let suppose कि threshold है 2.5 volt और जैसे ही जो भी part 2.5 volt के उपर रहेगा उसको वो मान लेगा कि वो 1 है और जैसे ही जो part 2.5 volt से कम रहेगा उसको मान लेगा 0 basically यह सब मैं क्यों बता रहा हूं क्योंकि मैं आपको repeater का working बता रहा हूं repeater के अंदर का block diagram की repeater कर क्या रहा है repeater ऐसा क्यों कर पा रहा है अगर एक signal खराब हो चुगा था let suppose आपका यह pulse ही है pulse आपका pulse आपका खराब form पे है जैसे यह pulse है यह अच्छे form पे कैसे convert हो गया क्योंकि यह signal गया होगा पहले equalizer के पास equalizer उसको थोड़ा सा equalize किया होगा इसको थोड़ा सा ऐसे shape में हलका पलका shape में लाया होगा हलका सा जो threshold, threshold मतलब समस्ते है न, जैसे 0 और 1 है, इसके बीच का कोई threshold होगा, क्या होगा, 0.5, ठीक है, अगर 5 volt है और 0 volt है, तो इसका threshold क्या होगा, 2.5, मतलब 2.5 के उपर जो भी होगा, उसको मैं 1 मानूँगा, और 2.5 के नीचे जो भी होगा, उसको 0 मानूँगा, तो ये simple repeater का काम इतना ही है, कि वो जब भी चीजे आती है, उसको वो threshold से check करता है, कि threshold के उपर है, तो वो अपने आप मान दीजिए, एक 5 volt का signal है, वो कमजोर होके 3.5 volt हो गया है, ठीक है, और repeater के पास भेजा गया, repeater ने check किया, कि 2.5 volt के उपर है या नहीं है, हाँ, 3.5 volt, 2.5 volt के उपर है तो अपने आप उसको फिर 5 volt में convert कर दिया, इसका मतलब यह है कि मेरा जो signal 5 volt का था, भले noise के वज़े से वो 3.5 volt हो गया, लेकिन repeater के कारण वो वापस 5 volt में convert हो गया, क्यों कर पाया repeater, क्योंकि उसके पास एक decision लेने की box है, वो decision एक threshold के basis पे decide करता है, कि मैं इसको 1 खोशि तो इससे एक fresh signal फिर से generate हो जाता है, तो repeater का काम यह है, एक electronic device है जो amplify करने का काम करता है, और regenerate करने का काम यह करता है,